कि लंदन के अलवेट हाल में लता मंगेश्टर जी का परिशय देते हुए दिलिट कुमार सहाब ने इत्बार कहा था बच्चों की मुस्कान को क्या नाम हो चाद की रोशनी को उसके सितल्टा को आप कैसे आखो जावेद सहाब दिलिट कुमार सहाब के बारे में कहते हैं कि कि इस तरह से सूरज की रोशनी को आखा नहीं जा सकता जिस तरह फूल की सुगंध को कहीं कैद ने किया जा सकता कोई यह कैसे बताए कि ब्रह्मान्द यूनिवर्स कितना विशाल है कोई कैसे यह बताए कि इस समद्र में कितना पानी है हुआ ये बात जावेद साहब किताब के हवाले से कह रहा हूँ कि मैं आज जावेद साहब के बारे में जी यही बात कुपऊँगा कि हमारे जैसे लोग जो हमारी पीड़ी है आनेवाली पीड़ी है वह ये कैसे बताएगी कि जावे अक्तर साहव क्या हैं कितने हैं और कौन किस किस स्वरूप की मैं बात करूं जावेद साथ की उनके बजपन की बात करूं उनके पारिवारिक दिनों की बात करूं उनकी उचाईयों की बात करूं उनकी शायरी की बात करूं बतौर गीतकार बतौर पटकता लेखत किस रूम में मैं जैप्रकास पांदेव हूं आप साही चितक देख रहे हैं और जावेद साहब हमारे साथ बतोर महमान मवजूद हैं आपकी एक पुस्तक आई है जादू नमा जावेद अफ्तर सफ़र अर्भिन मंगलोई जी इसके लेखक हैं यह पुस्तक अंग्रेजी में भी आई है जा जादू नमा प्रभिन मंडलोई लेखक हैं और इसको ट्रांसलेट किया है रक्षंदा जली में जो काफी जानी-मानी अनुवाद जावेद साहब मैं यह जानना चाहता हूं कि उम्र की इस पड़ाव पर जिस जावेद अफ्तर को हम जानते हैं और उनकी जो यात्रा सुरू हुई बच्पन का जो पहला घटना कम हला कि मैं अपने दर्सकों को बार-बार यह बता दूँ कि आपको यह पुस्तक खरीद कर पढ़नी चाहिए जो भी सवाल मैं पूछूँगा आज जावेद साब से वह इस पुस्तक के हवाले से पूछूँ तो आप अगर विस्तार से जानना चाहते हैं तो आपको यह किताब खरीदनी परीगी लेकिन उससे पहले मैं कुछ बाते जरूर जो इस किताब किरवाने से अगर बच्पन में आप जाते हैं तो कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको आप कभी नहीं ना चाहते हैं कभी नहीं बूलना चाहते हैं बहुत गद हो के पद हो मैं जिस माहौल में पला बढ़ा तो 12-15 साल की उमर तक मुझे इतना उस बारे में मालूम हो गया था अपने माहौल की वज़े से जिस वातवर में मैं पला बढ़ा कि कोई दूसरे को तो कोई जाके स्कूल कॉलिज में आज-दस साल पढ़ना पड़ेगा तो मुझे ऐसे ही मालूम हो गया उस जगा में था जहां में पैदा हुआ जहां में पला बढ़ा तो उस माहौल को मैं कैसे भूल सकता हूँ वही आज मेरे काम आ रहा है इस किताब में बहुत सारी घटना है और खासकर जब मैं इसको पढ़ रहा था तो जितनी गहराई आपके संघर्षूं की है आपने ऐसे इस पुस्तक को पढ़ते समय सामने आते हैं आपने अपने कालेज की दिनों में बेंच पर आप बहुत समय से हुआ कई-कई दिन भूखे रहे आज भी आपने इस पुस्तक में छिक रहे है इस बात का कि आप कई बार 15 होतलों में जब बिश्तक पर सोते हैं तो आपको वो याद आता है सही आप कह रहे हैं और मैं जब सुबाव नाश्ता करता हूं वर ट्रोली में पढ़ दिन और दिया है मेरा घर समंदर के किनार है, सामने समंदर है, ट्रॉली पे बड़ा अच्छा नाश्टा रखा है, तो मैं उसे देख के सोचता हूँ, कि यह मही हूँ, यह कोई और आत्मी यह काम कर रहा है, और यह जो रखा हुआ है मेरे सामने इतना, इसमें से आधा, चौथाई, आठवा हि अगर उस दिन मुझे मिल गया होता, तो मैं कितना मुझे खुशी हो कितना आराम मिलता, तो मैं लेटता हूँ बड़े-बड़े जो मसेरियां है, इन होटलों में, तो मैं सुचता हूँ, इतना पैर फैलाने कि अगर मुझे जगा उस दिन मिल गई है, तो मुझे याद आता तो दुनिया था कि उन्होंने मुझे इतना दे दिया तो मगर मुझे ये भूलना नहीं चाहिए कि ये क्या है इसकी इज़त करनी चाहिए इतलिए कि मैंने इसके बिना के दिन देखे जावेद साब आपने इसमें इस किताब में अपने एक दोस्त का जिक्र किया है सिख मित्र का और उनका कड़ा आपके हाथ में है तूट आज भी है आज भी है और बहुत मार्मिक प्रसंग है उसमें उसमें आपने ये वो लेख किया है कि वो बार बार जो हिंदो मुसलिम लड़की के साथ हिंदू लड़की के साथ हिंग लोगों ने दिली में कितना जाती थी और फिर आप कहते हैं कि भाई तुम क्या बार बार मझे ये बताते हो कि मुसलमानों ने ये जाती की ये जाती की मैं आपको उल्टाया, मुझे वो मुसलिम लड़की पर क्या हुआ ये बता रहा था और वो फना जगा मुसलमानों के घर कैसे जला दिया ये बता तो मैंने उससे कहा कि तुम क्या एक ही बार की कहानी सुना रहे एक तरफ की तो दुम की ताली तो दोनों हाथ से बजीती तो त दो ड्हाई साल से उसके साथ था तो कहलना है यार मैं तो तीन-चार साल का था और मेरी पूरी फैमली 11 अजमी के मेरी आखों के सामने कट्ल होई ये बात उसने मेरे इतने वरसों होता ही नहीं थी मैं उसके कमरे में रहता था और उसने मेरे कपड़े भी सिलवाए थे इसलि छही साल बात बताई एक बार, ऐसे ही टॉपिक निकला या है तो ऐसे भी इनसान है दुनिया में तो जब हम अलग हो रहे थे तो मैंने वो जा रहा था ग्लाजगो जा रहा था, मैं बंबई आरह था तो मैंने उससे उसका कड़ा ले लिया, और ये 1964 में पहना था मैंने, एक और घटना है जिसका मैं जानना चाहूंगा लिख करना बांबे में जब आप संगहर्स के दिनों में थे और आप में मंक्षरों का बहुत जिक्र किया है और फिर बताया है कि किस एस्तिती थे और वहां से आपके एक साती इजो एक फरक यह है कि मैंने बताया लिखा है किसी ने सुना लिख दिया इतनी बड़ी किताब बना दी म gef करोनों लोगे साथ उा है और हो रहा है ये जो भूख है बेरोजगारी है बेगरी है ये कोई ऐसा नहीं है कि ये बुड़ी अजीब बात थी जो मेरे साथ हो गई कि करोनों लोगों के साथ होती हैं, करोनों, और मैं तो किसमत वाला हूँ, बजगगया, उसमें से निकल आया, तो बहुत से लोग नहीं भी निकल पते हुए। हाँ अब यह तो लेंगविज की तरह से मैं इस्तिमाल कर लिया लेकिन मैं खिसमत को के लिखी हुई कोई चीज है वो नहीं ममता। ऐसा नहीं है कि सब कुछ आपके हाथ में हैं, लेकिन किसी के भी हथ नहीं है। जिसमें लोग फिल्ड में चल रहे हैं, कभी रास्ता मिल जाता है, कभी नहीं मिलता, कभी कोई पीछे से धक्का देता, यद गिर पड़ते हैं, वो आजमी आपको धक्का नहीं देना चाहरा है, वो अपने रास्ते जा रहा है, तो ये जो एक ौहाइट है, जो साथ बिलियन लोग इस प्लैनेट के उपर हैं और हर आदमी किसी जतन में लगा हुआ है, हर इंसान की कोई कोशिश है, उसकी कोई इगो है, उसकी वज़े से तरह तरह के पैटर्न बनते हैं, बिगड़ते हैं, जैसे वो कलाइडोस्कोप देखते हैं उसमें शीशे के टुकड़े होते हैं, बनते हैं डिजाइन, अब वो डिजाइन बढ गया, बिगड़ गया, ऐसे ही जिन्दिगी में हालात हैं, बिगड़ते रहते हैं, यह किसी ने बनाये नहीं है, यह नो कोई बिगार रहा है, यह तने लोग है जो अलग-लग कोशिशों में हैं तो उससे पैटर्न बन रहे हैं जावेद साब, सब्दों का जादू, आपका नाम भी है, जादू, ये कैसे आपके अंदर आता है? आप जब लिखते हैं किसी चीज़ को ने खासका पड़कतागी, क्या फिल्म फिल्मी दुनिया को आपने कितने बेहतरीन लिखते हैं, और जो फिल्मे भी आपकी हैं वो पड अगर एक फिल्म को हम रख दें, केवल स्रोले को ही रख दें जो सलीम भाब के साथ आपकी, ये जो गहरा ही आपके सब्दों की है, अमिर्वानी आपकी बहुत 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 शुक्रिया, लेकिन मैं अपने बारे में बात इस बारे में नहीं करना चाहूँ, मैं एक जनल ब दिल में तो है, लेकिन कागस पे नहीं आ रही बात, तो मैं उनसे ही कहता हूँ कि लिखने से पहले पढ़ो, देखे, दुनिया में आपके गला अच्छा है, सुर है आपके गले में, लेकिन म्यूजिक स्कूल है, जहां आप सीखते हैं, आपके बदन में लोच है, आप में रिदम है, लेकिन डांस स्कूल है, वहाँ आप सीखते हैं, आप सीधी लकीर खेच सकते हैं, आप दायरा बना सकते हैं, लेकिन आर्ट स्कूल है, वहाँ उसे जाके आप सीखते हैं, सीखना जरूरी है, तो सीखना हमारा, सीखना कैसे है, पोईट्री का, प्रोस का, उसके भ बड़े कवी, बड़े शायर, उन्हें पढ़िये, folk songs उनको study कीजे, उनको याद कीजे, नई poetry, contemporary poetry, modern poetry, progressive writers की poetry, हर तरह की poetry पढ़िया. जब आप बड़े बड़े शायरों को पढ़ेंगे, या बड़े बड़े लेकरों को पढ़ेंगे, आप प्रेमचन को पढ़ेंगे, प्रिमचन को पढ़ेंगे, आप यश्पाल को पढ़ेंगे, आप इसम चुखताई को पढ़ेंगे, तो आपको मालूम होगा कि लिखा जाता के लिए था है कैसे है, अ Tube कैसे इस्तिमाल की जाते हैं, बड़े राइटर है और बड़े पोईट्स ja ऐसी स्क्राइट के लिए इस्तिमाल की थी जबान, कैसी एक बात कही थी और कैसे एक बात नहीं कही थी और छोड़ दी थी जो आपने खुद समझी आप से कहा था तुम खुद समझ लो ये सब तरीखा जो है ये बड़े राइटर्स को बड़े पोईट्स को पढ़ने से आता है तो इससे पहले कि आप दुनिया को देना शुरू करिए पहले ये शिक हमति को मालूम होगा कि शबदों की म México क्या होती हे Як-सम।य को अब को याद का सम्बंद दिल्कसपी से है सब्कार अगर आपको ज्स बात से आपकी रूची है ज्स बात में वो याद रहेगी, जिसमें नहीं है तो आपको नहीं याद रहेगी एक बच्चा जो है कि इसको जह साल भर पढ़ाते हैं, उसके बाद यॉरप का नक्षा देते हैं, बेटा बताओ, इसमें जर्मनी कहा है, और वो नहीं बता पाता, और वो ही बच्चा अखबार में कटिंग देखता है, जहां एक हीरोईं की सिर्व नाक है, एक हीरो की आखें दिखा जाती है, एक कान दिखा बना एक डाया है, यहां उसको ध्यान है, उदर उसका ध्यान नहीं था, तो आपको बाते याद रहती हैं जब आपको ध्यान है. जावेद सब एक सवाल मेरे दिमाग में जादू नामा जावेद एक तर एक सफर पढ़ते हुए आई अगर मैं आपके जीवनकाल को ही देखूं और मोटे तोर पर उसको खंडों में भी वाज़ा करूं तो एक आपके बच्पन का समय है जिस जमाने में आपके इर्द गिर्द इस किताब में भी उसका जिक्र है कि हिंदुस्तानी जबान का कोई ऐसा बड़ा नाम नहीं है जिसके इर्द गिर्द आपका बच्पन नाम जाओ फिर एक आपका दोर जिस युग में आप खुद बड़ा काम कर रहे हैं और एक आज का समय है फिल्म उद्यों का जब आपकी मनलब फरहान सहब और जोया जी भी काम कर रहे हैं इस बादार समय है अगर मैं क不好 कि उस काल ख़ंड को मैं जावेद स सहबसे जाना चाहूं कि इन तीनों को में क्या क्या भी उसस्ताय देखते हैं और कितना बदलाव आया आम बजलाव भी बहुत है और बहुत कुछ एक है ये क्या होता है कि वक्त के साथ इनसान बदलता भी है और एक जासा भी रहता है कुछ बाते एक रहती है चलती रहती है और वो परिवारों में भी होते हैं रुगनश में भी होती है कुछ बाते हैं करेती हैं कुछ बदल जाती है मैं सोचता हूँ अपनी नानी के बारे में कौन सी भाषा बोलती थी कैसे बैठती थी क्या खाती थी क्या पीती थी और कैसा उनका सरवता था कैसा उनका पांधान था सुपारी कैसे काटती रहती थी दिन बाद और मैं अपनी बेटी को देखता हूँ तो लगता है ये दोनों अलग प्लैनेट के हैं उसकी भाषा, मेरी नानी की भाषा एक तरफ पीछे मेरी नानी है, सामने मेरी बेटी है बीच में मेरी माँ है ये सब तिनों एक तरह से देखो तो अलग अलग दुनिया के है मगर कुछ बाते हैं जो कामर है वो तब से अब तक वैसी की वैसी चल रही है फ्री थिंकिंग, सेकुलरिज्म, बड़ा दिल रखना अच्छी बातों को अपनाना, चोटी बात नहीं करना ये उन सब में है, वो उन में भी था, मेरी मां में भी था, अपनी बेटी में भी देखता हूँ तो कहीं ऐसा लगता है, ये तो दूसरी दुनिया की है, मेरी नानी तो किसी और दुनिया की थी ये भी सच है और ये भी सच है कि जो value system है जो मूले संसकार है वो एक ये तो पारिवारी के बात हुए बाली वो जिसको हम आज की तारीक में करें वहाँ भी वही बात है बहुत कुछ बदला है बहुत कुछ है मुझे अभी कली को इसाब सवाल कर रहे थे कि आज कल जो हिंदुस्तानी फिल्म इंडस्ट्री है उसे बादे मुझ न कहिए हिंदी फिल्म इंडस्ट्री कही है वो बढ़ गई है कुछ आइडियोलिजी के वो पुलिटिकल बेसिस पे मैंने उसे कहा बिल्कुल गलग बिल्कुल नहीं कही है जिसको यह जानना चाहिए जानना है कि नैशनल इंटेगरेशन क्या चीज़ है सच्चा हिंदुस्तान क्या है वो आके हमारी फिल्में रश्युगा है और देखे कोई भी फिल्म ले लो जाके एक फिल्म कोई सी भी उठा लो जो पिछले साल बनी हो दख साल पहले बनी हो छे महीने पहले बनी हो या बीस साल पहले बनी हो एक फिल्म ले लो उसके टाइटल्स पर हो कि इस फिल्म में किन किन लोगों ने अपना योगदान दिया तो आपको होगा कि हिंदुस्तान की हिंदी की फॉंबे में जो फिल्में बनती हर फिल्म एक नहीं हर फिल्म इस देश के हर जाती के हर धर्म के हर वर्ग के हर भाशा के हर जगा के पूरब के पच्छिम के उत्तर के दखिन के लोग एक फिल्म में मुझूद हो और उनका एक ही गोल है कि ये हमारी फिल्म कामयाब हो, फिल्म हिट हो, अगर इसी तरह से हम पूरे समाझ में एक हो जाएं, और हमारा गोल ये हो कि हमारा मुल्क तुपर हिट हो, तो क्या बात है, बहुत कुछ सीखने के लिए फिल्म इंडस्टी में आदमी आके देखे, उसे समझे, तो बहुत कुछ स एक संकट मोचन मंदिर में जवराष्ट्री, वो आपका व्याक्यान, इसके अलावा आपने एक लेख कालेज के दिनों में लिखा लिखा, बहुत ही, मैं कहूंगा कि हर व्यति को जितने भारती, हिंदुस्तानी, जावेद साब का वह लेख जहूर पर लिखा, जो धार्म को सत्रा वर्सका, मैं मलग उसको पढ़ते हुए आश्यर होता है, क्या आपने लिखा है, मैं चाहूंगा कि उसकी कुछ बाते दर्सकों को जरूर, क्यूंकि हम सारे लोग जो आज के समय में हैं, हर चीज को भाग्य की भर्वान की भरो से छोड़ देते हुए, सत्रे साल की नुम्र में जावेद साथ ने जो लिखा है, उस पर आपको पुरसकार भी मिला था है, तो कालेज के दिनों में, मैं चाहूंगा कुछ बाते हैं उसकी जरूर, जो है, इसमें है, लोग पढ़े हैं उसे, लेकिन बहुत-बहुत शुक्री और ये भी इनका कमाल ह है, हमारे दोस्त के अरविन मन्रोईश आप के, उसे इन्हों ने चाप दिया इसमें, ले आए, लेकिन साथ, मैं चाहूंगा के धर्म के बारे में, जो आपकी, देखें, वो बड़े, ये बड़ा, एक वो कहना चाहिए, वो सेंसिटिव लोगों की भावनाओं को ठेस पहु नास्टिक थे, उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचाती है, और जो एथिस्ट होते हैं, आपने सुना कि किसी ने कहा, वो एथिस्ट की भावनाओं को ठेस पहुंचाती है, इसलिए कि एथिस्ट जो मानता है, उसे वो लॉजिक से, रीजन से, Soldier 겉ढं़ करता है धरमिक आइमिक जो मानता है उसे वो sentiment से Defend करता है इसलिए कि उसके पास logic नहीं होती है reason नहीं होता है वो बिना logic के बिना reason के एक चीच मान रहा है तो उसे Defend करना सिवाए emotion के और sentiment के किस चीच से Defend करेंगा उसका difference ही यह है sentiment जो डिफेंस है वह लोजिक रीजन तर्क वह उसका डिफेंस जापर सब्सक्राइब कि आपका एक इच्छा है आपकी ऐसी जिसको आप अभी भी करना चाहिए वह है किसी फिल्म का निर्देशन करना चाहता है मगर मैं बड़ा काहिला आपकी देखिया इनिर्देशन जो है ना वो ना सिर्फ दिमाग का बल के बाड़ी का भी बहुत मिहनत का काम है और वो कर लेता तो कर लेता अब मुझे शक है कि मैं कभी करूँगा इसलिए कि दिल तो है मेरा इसलिए कि मैं जब लिख रहा होता हूं तो मुझे फिल्म साफ दिखाई दे रही होती है मैं सीन जो लिख रहा हूं वो मुझे साफ दिख रहा है कि कौन कहां बैटा है कैसे चल रहा है कैसा माहौल है कैसी रोशनी है क्या सब दिखता है तो वो मैं कभी-कभी मेरा दिल चाहता है कि जो मैं देख रहा हूँ, जो मैं किसी और के हवाले कर दूँगा, जाहर है वो अपना जो उसका सोच होगी उसके हिसाब से करेगा, तो मैं एक बार खुद करूँगे, लेकिन चलिए, आपने एक बार फिर कहा है तो फिर यो कामना जाग गई कि कर लिया जाए, मैं यह सोचता हूँ कि आपके पास तो फरान साब से लेकि जोया जी लेकि जिसको भी अगर आप अपना, मैं आप किसी को भी गोल देंगे तो आपके लिए तो सब कुछ आपका है, चलिए ठीक है, यह रिकॉर्ड पे आपने कर दिया, मैं उनन मैं यह पूछूं कि सफलता के जिस मुकान को है, मैं जानिसार अप्तर साब से और आपके मामा जी, मजाज, मजाज साब, उन से जोड़ी कुछ बात, देखे, मजाज साब के साथ मेरा वक्त अपने अपने फादर से जादा गुदा है, मैं तो नानेहाल में था, जब मेरी अजास थे, एक ही घर में थे, और उनकी छोटी बेहन थी, दोबरस छोटी थी उन से, तो जाहर है कि जब उनकी डेथ हुई बेहन की डेथ हुई तो कही ना कहीं मजाज, वह तो खुद कुआ रहे थे, उनका तो कोई भीबी बच्चे थे नहीं, तो उनको बहुत ख्याल हो कहीं कि ये मेरी बेहन के बच्चे हैं और ये अनात हो गए हैं, माँ मर चुकी है, बाप कहीं और है, तो वो हम मेरा और मेरे छोटे भाई सल्मान का बहुत ख्याल रगते थे और हमने उनके साथ बहुत वख बुदा रहा है, उन्होंने मुझे याद है कि दस्ते सबा जो पहली किताब थी, वो आई थी, लखनू में, पारसल में, मजाज साहब के लिए, और वो कहां होगी, खो गई ये फिक गई होगी, यहां फैस साहब का ओटोग्रफ था मजाज के लिए, अपने दोस मजाज के लिए, तो वो उन्होंने मुझे दी पढ़ने को, के तुम पढ़ो, औ पूजे पोईटरी सुनाते भी थे, दूसरों की भी पोईटरी सुनाते थे, पूटरी की के लिए पढ़ने को भी देते थे, और दूसरी तरफ, वो बहुत कम लोग जानते हैं, कि वो ते स्पोर्ट्समें, तो उनको हुकी का, उन्हें क्रिकेट का, उन्हें फुलबॉल का इतना पता था और वो चाहे वो ध्यान चंद हो चाहे वो डॉन ब्रैडवन हो चाहे वो मुश्टाकली क्रिकेटर हो इनके बारे में डीटेल में जो हमें बताते हैं मतलों जमने में टेलिविजन तो था नहीं मुझे तो याद है कि एक तरफ कलमान जो मेरा भाई बैट पे ले जा रहा था आठ नंबर ऐसे होकी से बाल पर बनाते हुए चलता था तो किसी की समझ में नहीं आता था कि बाल के दर जा रही और फिर वो सामने से उनका वो आया डिफेंस का आदमी आया और ध्यान चंद ने इधर बाल लेके यूं टर्ड तो वो पूरा हमको मैं दिखाई अब बैक्ट और उसने कैसे खेला तो ये सब हमें तो हमतो हीरों हमें लगते थे फिर इक उनोंने हमारा क्लब फार्म करवाया मॉल्य में हमारी उमर के साथ-अठ साल के इसने बच्चे ते सबको दिमा करके एक क्लब बनाया क्रिकिट का उसका नाम था जयहिंद क्लब तो उ की एक पोएम थी रात और रेल तो वो बच्चों को दाद अच्छे लिखती इसलिए उसमें रेल का डिस्क्रिप्शन था रात को ट्रेन कैसे चलती है और कैसे आवाज आती है वो पूरी काँई पंडी जवालाल नहरू ने वो पोएम सुनी थी किसी गैधरिंग में तो जहां वो थे तो उन्होंने का कि ये पोएम तबाई हिंदुस्तान की हर रेलवे स्टेशन पर लगी होनी चाहिए तो वो हमको उन्होंने दी पढ़ने को कि तुम ये पढ़ो तो एक तरफ कहां लिटरिचर से इंट्रिडूस कराते थे पिर उनके दोस्ते थे बड़े-बड़े पोष्टस थाते थे जो ठहरते भी-थे हमारे खर में मुझे ऐच्छी तरह कई बड़े पोष्टस याद है गर ही थे तो उनके पास भी बिठाते थे हमको और दूसी तरह हमको इस्पोट्स तो मेरा आज़ भी जो इंट्रेस्ट है स्पोर्ट्स में वो परहब मजास की वज़े से है तो लिट्रिचर हो या स्पोर्ट्स हो ये दोनों दिल्टस्पियां उन्हों ने पैदा कराई हैं हम लोग 7-8 साल की उमर में क्या बाद है और जनी सार साथ के बारे ने उनके साथ मैं कभी रहा है ये नहीं मैं सिर्व रहा शायद 3-4 साल के उसके बाद मैं कभी रहा नहीं तो मेरी मिमरीज उनके बारे में इतनी ज्यादा नहीं है जितनी है कि जो मेरी माने उनके बारे में मुझे बता है तो मा जो थी तो दोनों बच्चों को बताती कि यह तुमारा बाप किता ग्रेट है और उसमें यह खुबी है उसमें यह है उसने ऐसे लिखा तो वो हमको जादा मालूम था और हम बड़ी बदपन में बड़ी एकदम हमारी शरदा थी अपने बाप थे जो नहीं था वहां वो अंडर किते तो जिसे हम अपने बाप के खुश्बू समझ रहते हैं तो बड़े होके भी जब बबबाई यह आया तो मैं उनके साथ तो नहीं रहता था लेकिन ये के बहराल जाता था उनके पास बैटता था और उनकी नदर जो थी पोईट्री पे बड़ी गहरी थी और मतलब करते ते ने गाई ये ल्वज है इसका इस तरह से इस्ठिमाल ठीक है के नहीं है तो मतलब यह मांने थे किस अदमी को सब पता है तो डिसकुशन करते थे तो और भी उनके अपने नुनम फहराल अपने दूस्ते आयल में को हैड़े नहीं बड़े बदे लेते हैं तो मुझे इन्होंने कई बातें इसी बताईEM highly जो बड़ी काम किए थी मत्लिए एक बात अन्होंने मुस्च कही के देखेखे प्मूझ तॉ कि असलिए कि आसल जबानाती अपसी के तब इसीमाल कर सकते हैं जब आप अपने ख्याल जो है आपका वह आपकी दिमाग में बिलकुल साफ हो, मुश्किल जबान में क्या होता है, बड़े बड़े शब्द इस्तिमाल किया है, आपने तो उसमें कुछ नो कुछ माने निकली आते हैं, लोक समझते हैं कुछ होगा, लेकिन आसान जबान में तो साफ, जैसे शीशा दुला हुआ है, साफ दिख मुश्किल काम है, और ये मुश्किल काम सीखना चाहिए, सवाना जी और कैफिस आप, कैफिस आप पर हमने जब पिछले साल साही थे तक पर इक उनके लिए उनकी याद में कारिकरम किया था, सवाना जी और बाबाबा, आजमे जी भी उससे जुड़े थे आन लाइन, आप देख रहे हैं चछिपो, मैं चाहूंगा कि उनके बारे में जो आपकी, शवाना जी तो साथ ही है, कैफिस आप के बारे में सोचता हूँ तो बहुत हैरत भी होती है, कैफिस साहब एक गाउ में, कजमे में नहीं गाओं में एक मिजल स्लास जमीनदार फैमली में पैदा हुए थे जो रिलिजिस थी और वहां रिजिजियुसिटी थी शिया फैमली थी उनको एक कुछ उमर में भेज़ दिया गया एक मदरसे में लखना हुए जिसका नाम था कौलूलमदारिस कुछ ऐसा नाम था ताजूलमदारिस या क्या उस मदरसे को उनने छोड़ दिया वहां से निकल के भाग गए यहां से गाओं से एक मदहभी घराने में पैदा हुए लखा जिसे मदरसे भेजा लिया था वो वहां से निकला कहां गया मजदूरों में गया किसानों में गया उसकी जो जर्नी है जो सफर है उसका और जहां तक वो पहुँचे अपने सोच में अपने खैलात में अपने संसकारों में अपने जीने के तरीखे में वो सफर कितना लंबा है देखें ऐसा कहते हैं कि शायरों की कत्नी और कर्नी में बड़ा फर्थ होता है और होना भी चाहिए इसलिए कि उनकी कत्नी अच्छी होती है कि वहां तक कर्नी क पहुँचना बड़ा मुश्खल काम है मगर ये एक इन्सान थे जिनकी खत्नी करनी में फर्ख नहीं था, उन्होंने सेकुलरिज्म पे लिखा, कमुलरिज्म के खिलाफ लिखा, पोईट्री की, तो ये कोई नारा नहीं था, ये अस्लोगन नहीं था, उनके लिए पोलिटिकल, ये उनकी जीने का तरीखा था, उनका गर सेकुलर घर का, और आज भी है, बच्चे उनके चला रहे हैं उसे, आज फिल्म इंडिस्ट्री की सब्से मठी होली जो है, वो कैफी आदमी का जो घर है, उसमें उनके बच्चे करते हैं, उनके दमाने का उते हैं, सब्लोग करते हैं, क्रिस्मस महाँ मनाए जाता है, उनका correct political statement नहीं जा, उनकी जिन्देगी में शौकत कैफी, शबाना, तन्वीद उनकी बहुए, ये बड़ी empowered औरते हैं, ये आजाद ख्याल है, इनकी अपनी राह है, अपनी एक अपना इस्थत्व है, तो उनकी जिन्देगी में इसी औरते हैं, अगर उन्होंने मजदूर के ह के बारे में लिखा, तो तिरुप अपने कोई air condition का में बाटके नहीं लिख दिया, वो उनके बीच में रहे, उन्होंने trade union में काम किया, तो उनकी ये एक आजमी है, जिसकी कतनी और करनी में कोई फर्ख नहीं, और इतनी रोशन ख्याली, इतना बड़ी thinking, इतना modern होना, एक इनसान को जो वहाँ पैदा हुआ, तो उसका सफर कितना लंबा है, दूसे भी progressive writers है, मगर वो जहाँ पैदा हुए थे, वो modern घर थे, मुकाबलत तर, वहाँ उनको बेहतर दूसी तरह की education दी गई थी, उनका सफर इतना लंबा नहीं है, जितना कैफी साब का है, और हकीकत यह कैफी साब आगे निकले हैं, अपनी सोच में, अपने जीने के तरीखे में, मेरा एक आखिरी सवाल आज के साथ चातकार का, उसके बाद फिर हम चाहेंगे कि मतलब जावेद साब से बार बार मुलाकात हो, कभी हम फिर साही त्यास तक में भी चाहेंगे कि आप आएं, हो सकत बयान सादिया है, इसमें कि हमारे परिवार में खांदानी परंपरा है, बच्चों को नलाइक मानने है, हाँ, कुछ एदा है, हुआ है, मैं तो, मतलब मुझे नहीं लगता है कि मेरे बाप को बहुत उम्मीद थी कि मैं कुछ कर लूगा जिन्दगी में, मुझे ऐसा नहीं ख्याल नहीं आता मुझे, हाना कि जब कुछ कर लिया मैंने तो बहुत खुछ थे, बड़ा उस पर उन्हें घर्ब भी था, लेकिन ये कि उन्हें शुरू से उम्मीद हो कि कुछ करेगा, मुझे नहीं लगता है, ऐसे ही मैं भी अपने बेटी के बारे बहुत परिशन था, बेटी पे मुझे बहुत भरोसा था, कि ये तो कुछ न कुछ कर लेगी, इसमें बड़े तेवर है, वो जो था, कभी जखड़ता नहीं था, और बहुत अपना सीधा साधा साथा था, जो मुझे बाद में मालूँ हा कि मेरे सामने सीधा साधा बना रहता है, वो पीछे गेर बदला और वो कुछ और हो गया, मुझे बड़ी खुशी है भी तुमाया खेर मुझे बहुत दोनों ही की कामियाबी पर मुझे, खुशी है और खुशी इस बात की नहीं है, जो सिर्फ के वो कामियाब हो गया है, वो कामियाब अच्छा काम करके हो बहुत बड़ी बात तो मेरे बेटे ने मुझे सर्प्राइज दी, मैंने भी अपने बाप को सर्प्राइज दी ती, ऐसी बात लही है, और उन्हों ने शायद, नहीं वो तो नहीं दे पाए होंगे, इसलिए कि वो तो 15 बरस के थे जब उनके फादर की दित हो गई, लेकिन ये हमारे हां कुछ रव क्या करें कुछ कर पाएगा कि नहीं, और करके दिखा देगो. जावेज साब, सबाना जी की बड़ी इच्छा रही है कि आप अपने जीवन के बारे में कुछ लिखें और जब ये पुस्तक अर्विन मन्डूई जी लिख रहे थे, तो बहुत बड़ी प्रेड़ा उनकी रह तो मजे क्या दरूबत करने की वो कर दिया उन्होंने काम, ठीक? के पास पहुंच सकती है, लेकिन आम लोगों तक भी ये बात पहुंचनी चाहिए, इसलिए इसका पेपर बैक संस्क्रण जरूर आये, भले ही इसकी फोटों में कुछ निकाल दें, कम कर लें, कैसे इसका दाम कम हो, इसका प्रयास होना चाहिए, क्योंकि ये कैसी महत्वतों हमें संस्क्रिती है, हमारी तहजीव है, हमारी परंपरा है, और इसके अलावा, वह संधर्स है, जो छोटे बच्चे को, जो कभी स्कूल की बेंच पर सोरा था, और आज जिसके घर से समुद्रका किनारा भी लिखता है, और अगर हम फिल्म उद्योग के, कुछ सफलतम नामो की बात करेंगे, तो जावेद अक्तर साव इसमें मौजूद हैं, आप हिंदोस्तानी तहजीव, हिंदोस्तानी संस्क्रिक, हिंदोस्तानी विर्बान के एक बड़े नाम है, प्रतिनी देहां हमारे साथ हमेशा रहें, ऐसे ही हम लोगों को निर्देशित करते रहें, आपका हुआनी पुन साथ हुआनी देहां हुआनी प slag